भैया, अगर आप एमपी के निवासी हैं तो आपको ये तो पता ही होगा कि cpct क्या होता है। cpct का फुल फॉर्म होता है computer proficiency certificate test. MP government जो वैकेंसीज लेकर आती है उनमें से कईयों में cpct कंपलसरी कर दी गई है और cpct July 2021 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और आज की इस वीडियो में आपको इसकी डिटेल में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो चलते हैं फटाफट कंप्यूटर की स्क्रीन पर और बताते हैं आपको cpct July 2021 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी। अगर आपको cpct की थोड़ी सी भी जानकारी है तो आपको ये तो पता ही होना चाहिए कि cpct का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है, बस इसकी एग्जाम डेट आ जाती है कि इतनी तारीख से आपके एग्जामिनेशन फॉर्म यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे cpct के। उसमें यह भी जानकारी रहती है कौन से मंथ के लिए स्टार्ट होंगे, कब इसकी लास्ट डेट है और कब इसका एग्जाम होगा। इसकी जानकारी देने के लिए मैंने यहाँ पर फॉर्म जानकारी वेबसाइट को ओपन कर लिया है। इसमें मैं cpct July 2021 वाले पेज पर आ गया हूँ। cpct July 2021 के फॉर्म 9 जुलाई 2021 से स्टार्ट किए जा चुके हैं और इसकी लास्ट डेट है 20 जुलाई 2021। और आपको पता होना चाहिए इसमें कोई भी वैकेंसी वगैरह नहीं आती है। ये आपका बस कंप्यूटर की क्वालिफिकेशन का एक टेस्ट होता है और आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया जाता है कि आपकी टाइपिंग स्पीड इतनी है। और इसमें कंप्यूटर का भी एक ऑनलाइन टेस्ट होता है जिसमें आपको जितनी जानकारी हो उस हिसाब से नंबर मिल जाते हैं। एज लिमिट इसमें कुछ भी नहीं रहती है, बस आपकी इतनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कि आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर पाएं। और अगर हम इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने ट्वेल्थ कर रखी हो या फिर आपने टेंथ के बाद कोई पॉलिटेक्निक डिप्लोमा किया हो तो भी आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि कौन से स्टेट के निवासी इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश का होना आपके लिए कंपलसरी नहीं है। वैसे तो ये वैकेंसी सिर्फ मध्य प्रदेश वालों के लिए आती है, लेकिन अगर आप भारत के नागरिक हैं तो भी आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप मध्य प्रदेश के ही निवासी हों। फॉर्म अप्लाई करने के बाद जो इसका एग्जाम होगा वो 7 अगस्त 2021 और 8 अगस्त 2021 को कंडक्ट किया जाएगा। अगर हम इसकी एप्लीकेशन फीस की बात करें तो इसकी फीस ऑल कैटेगरी के लिए, यानी कि अगर आप जनरल के निवासी हैं, एस सी, एस टी या ओबीसी के निवासी हैं तो टोटल फीस इसकी 660 लगती है। बाद में इसमें कुछ पोर्टल चार्ज भी जुड़ जाता है। अगर हम इसमें डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने की बात करें तो इसमें आपको टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी पड़ेगी। आपके पास आपका फोटो होना चाहिए व्हाइट बैकग्राउंड का, जिसमें आपका चेहरा साफ नजर आना चाहिए, वो आपको अपलोड करना पड़ेगा। सिग्नेचर आप व्हाइट पेपर पर ब्लैक पेन से करें, वो आपको अपलोड करने हैं, चाहे तो आप ब्लू पेन से भी कर सकते हैं। आईडी प्रूफ में वैसे तो आधार कार्ड कंपलसरी है, लेकिन अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप अदर डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। आपके पास आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी होना कंपलसरी है। जब इसके फॉर्म स्टार्ट किए गए थे तो इसकी वैलिडिटी सिर्फ दो साल के लिए थी, फिर बढ़ाकर इसको चार साल कर दिया गया था, लेकिन अभी इसकी वैलिडिटी को सात साल कर दिया गया है। अगर आपको cpct के लिए रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन लिंक मिल जाएगी, जिसपे आप क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलकर आ जाएगा। अगर आप पहले से ही रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ लॉगिन पर क्लिक करना है और फॉर्म को दोबारा से अप्लाई करना है। अगर आप इस पेज को थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाएगा, इसकी रूल बुक मिल जाएगी, cpct का सिलेबस क्या रहता है उसकी जानकारी मिल जाएगी। और अगर आपको प्रीवियस ईयर के cpct के क्वेश्चन पेपर्स भी डाउनलोड करने हैं तो भी आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। अब आप ये बोलेंगे कि शिवम भाई आपने cpct की नोटिफिकेशन की तो हमें पूरी जानकारी दे दी, अब आप हमें ये भी तो बता दीजिए कि cpct के लिए रजिस्ट्रेशन हमें कैसे करना है और इसके फॉर्म को अप्लाई हमें कैसे करना है। तो cpct का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लेफ्ट साइड वाली वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस बताई है कि कैसे आप इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे। और अगर आप cpct का रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं या आपके पास पहले से ही इसका रजिस्ट्रेशन है तो आप राइट साइड की वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस बताई है कि कैसे आप cpct का फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।